हलेलूया, अंडवरेश कुस्तु विन, इनी ये नामतिल, इन्द सनी किलमाई इरव कुटत ले वंदर करानई वरकों वालत दल कोर गरें इस कन्वेंशन की दुनों में परमेशर अमारे बीच में रेकर अपने कामों को प्रगट करते आ रहा है इस रात के समय भी उसने जो टान लिया है वो बिना रुखावट के अमारे बीच में पूरा होवे आये हुए आप सबों को इश्य के नाम से बदाई देता हूँ हमारे प्रदान प्रचार को भी में बदाई देता हूँ कई जगह से आये हुए प्यारे सेवकों को भी में बदाई देता हूँ विश्वासी बाई बेनों को भी में बदाई देता हूँ हमारा भाईका द्वनी है वह हमारा भाई का द्वनी है वह हमारा उद्धा करता की द्वनी है वो हमारा दुला का दुनी है वो एक न्याई दिश का दुनी है वो हमारा स्वामी का दुनी है इस रात की समय इस शुकेता है मैं शीग रही आने वाला हूं ये मेरा राज्जा की दुनी है प्रकाश इत्माके की पुस्तक में पत्वन बदाम अधिगारों उन्नीस वादियाई में पदिन आरां वसनत ले सोलावा वच्चन में पढ़िये राजा दी राजा करता दी करता इननम नामम अवड़े वस्तरतिन मेलों अवड़े थोड़ा इन मेलों येड़द पटिरंद दे उसके वस्तर और जांग पर ये नाम लिखा है राजाओं का राजा और प्रभूं का प्रभूई राजा दी राजा इननम नाममेड़द पटिरंद दे राजाओं का राजा ये नाम लिखा है हमारा परमेश्रिश मसी राजाओं का राजा है हलेलुया पवीत्र शास्त्र में ईश्य को अधिक भार ये राजाओं का राजा कहा गया है येहवा राजा कहलाया जाता है क्योंकि वो शाष्ण करने वाला है राजा केते समय शाष्ण प्रगटोती है दानियेल चार सदतीस में स्वर्ग ये राजा करके कहलाये जाता है हमारा परमेश्वेर स्वर्ग का राजा है सारे स्वर्ग पर साष्ण करने वाला हमारा प्रभी बजन संगिता सैंताली साथ में सारे जगत का राजा करके लिखा गया है हमारा परमेशर के रिवल स्वर्ग पर नहीं सारी पृत्वी का महा राजा है इरमिया पत्ती एलिले इरमिया दस साथ में लिखा गया है कि कौन है वो जो अर्जातियों के राजा का भाई नहीं माने इस दुनिया में कई जाती के लोग है सबका राजा अमारा परमेशरी इशु है हलेलुया वो स्वर्ग का राजा वो सारे पृत्वी पर का राजा प्रकाशित्वा के एक पांच में हम देखते है सारे पृत्वी भर का राजा का अतिपती करके लिखा गया है इस पृत्वी में कई राजाए है कुछ लोग राजा कहलाए जाते हैं कुछ लोग अधिपती कहलाए जाते हैं इन सब भी राजाओं पर परमेश और हमारा अतिपती हैं अलेलुया दानियल 221 में लिखा गया है कि वह राजा को टुकरा कर दुसरे राजा को न्यूक्त करता है प्रित्वी बर के सबी राजाओं का राजा अमारा पर मेश और है इस प्रित्वी के राजा को न्यूक्त करना और उनको टुकराना अमारा पर मेश और है कुछ राजा ये वन्शावली में राजा बनते हैं कुछ लोग चनोती के रूप में राजा बनते है हर एक देश में अलग अलग प्रकार की बाते होती है बले जिसके भी दुआरा होवे हमारा ईश मसीही उनको चून लेता है कुछ लोग इस पर बोरोशा करना बहुती कटीन है लेकिन सच्छा ये है हमारा परमेशर जब आकाशे वर्सा बरसाता है कभी कुछ समय वो दंड के रूप में उतर आता है कुछ समय वो मनिश्यों के लोग उप्योगी रूप में उतर आता है अन्डगर के रूप से उतर आता है उसी तर चुनोंती भी शाषन भी होती है परमेशरेदी अपने लोगों को शुद्ध करना चाहे दंड के समान शाषन पर आग्या देता है वैसे राजाओं को सिहासन पर विराजमान कराता है लेकिन देश के लिए उप्योगी परमेशर के लोगों के लिए अन्डग रही यदि एक शाषन करना परमेशर चाहे उसके अलोका लोगों को परमेशर उठाता है सब कुछ हमारे परमेशर के हाथों में है एक लेलुया कहेंगे लेलुया अबर भूमीन राजा कलक लाम आदिवदी वो सारे पृत्वी भर के राजाओं का अधिकारी है बड़े चक्रवर्ती नभुगत नेजर ने कहा दानियल यरंड नार्पति एलिले दानियल 2.47 में दे संगीता 144 दस्वा वच्चन केता है ये राजाओं को जैई देता है येदी कोई राजा जीतता है तो वो जैई परमेशर की और से होता है निती वच्चन 21 वच्चन केता है राजाओं का मन जो है वो एक सोते के समान होता है जिसे वो अपनी इच्छा के अनुसर उसे बदल देता है इसले कोई भी शाषन हो येदी हम परातना करे तो परमेशर उसे बदल सकता है लेलूया अगस्पेर राजा वड़े ये उल्ला वोटं आमान की नेराई पाइंदु वंडरूंगे शेर्ष राजा की शाषन जो है हामान की और दोड रहा था ता किसी रात के समय उसे परमेशर ने जल के समान बढ़ा आबैका दिया उसे मुर्देगई की और बहा दिया स्वर्गे परमेशर उसे करने में सामर्ती है आज भी करने में सामर्ती है राजाओं का मन उसके हाथों में जल के समान है उसे अपनी इच्छा के अनुसर बदल देता है हमारा परमेश्व स्वर्ग का राजा है हमारा परमेश्व और पृत्वी भर में राजा है हमारा परमेश्व राजाओं का दिपती है बजन संगिता दो छे में सियोन का राजा कहलाया गया है इसलिए वो सियोन का राजा कहलाए जाता है बजन संगिता 49 वा 42 में सियोन के पित्र अपनी राजाओं में प्रफुलित होवे और मत्ती 24 में ये सियोन के पुत्री तेरे राजा तुच से कचेर में चड़ कर तेरे पास आ रहा है प्रकाशित वाक ये 15 तीन में लिखा गया है वो पवित्र लोगों का राजा है केवल स्वर्ग में और पृत्वी बर में नहीं वो सियोन का राजा वो पवित्र लोगों का राजा वो कलिशिया में शाशन कर रहा है कलिशिया पर शाशन करने वाला मारा परमेश्वे संगीतम 74 पनिरंड ले बजन संगीता चोर अतर भारा में बजनकार दाउत केता है तुम मेरे राजा हो तुम मेरे राजा हो मुझ पर साशन करने वाले राजा हो क्या परमेश्र की साशन को देखे उसकी शासन स्वर्ग भर में है उसकी शासन प्रुत्वी भर में है प्रुत्वी भर के राजाओं पर उसका शाशन है बवन में परमेश्र की राजा साशन है उसके हातों पर समर्पन किये है हर एक वेकितीक जीवन पर उसका सांसन है आज के दिन हम पर सांसन करने वाले आमारे राजाओं का राजा वही प्रत्विक राज सांसन करता है वही कलिशियों पर शाशन करता है इंग विचार हमको कितनी बल्वंद करता है अधिकार हमारे साथ न कर सके वो हमारा परमेश्र अमारे लिए करता है जो भी स्वर्ग में और पृत्वी में कुछ भी एदी हमारे लिए करना है तो उसे करने का अधिकार के वल अमारे परमेशर को है जब हम परमेशर को राजा की रूप में ध्यान करते हैं तो अमारे लिए अधिक लाब धायक है सामाईक तोर से राजाओं का काम क्या होता है राजा कई युद्ध करके देशंगलाई पड़ित्तु देश को पकड़कर शत्रों को नाश करके अपनी शाष्ण की सीमाओं को बढ़ाते है जो भी युद्ध करके कपजाकिये वे स्थान को विस्तार करते है यही राजाओं का मुख्य काम होता है वैसे देखा गया तो इश मसी इस दुनिया में तीन प्रकार के युद्ध किये तीन युद्ध में भी शेटान को नाश किया अपने राज्य को स्थापन किया आज के दिन उस तीन युद्ध के बारे में हम ध्यान करने वाले है राजाओं का राजा के रूप में न्यूक्त किया गया अमारा परमेश्री इश मसी इस मानों के जाती के लिए इस प्रुत्वी में तीन युद्ध दूस ने किया उसे हम ध्यान करते समय परमेश्र हमारे लिए जो योजना रखे है उसे भी हम समच पाएंगे मत्ती इक्की स्चार को मैंने पहले से कहा इस सियोन के पुत्री के लाकर उसके लिए एक शब्द कहा गया देख तेरा राजा तेरे पास आता है साड़े तेती साल इस दर्ती पर जिया हूँ आमारा इश्री उसके पास कही लोग आकर प्रश्न पूचे तुम इस रोमियों के हाथों से शाषन को कब जा करकर हमारे हाथ में कब दोगे कब तुम यहुदा पर साषन करोगे चेले भी उसी किंदजार में बैटे थे लेकिन अमारा इखोवा ने कभी अपने आपको राजा के रूप में प्रगट नहीं किया पर में इश्री इस फृत्वी के साषन के लिए नहीं आया हमारे मन में साषन करने के लिए इश्यू आया है नपोलियन बानो बट नामक एक महावीर ने इसके बारे में का है मैं इस मिटी के लिए लड़ा लेकिन मैं हार गया लेकिन नाजरेत गाउं से आया हुआ इश्यू हर एक मानों के मन में अपने राज्य को साषन गदवादिकार किया है वो ही उसने साषन किया है यही एक नपोलियन का शब्द है सच्चाई भी वही है हमारा परमेश रीश मसी एहुदा को कब जा करने के रूप में आया इसे कभी प्रगट नहीं किया लेकिन इस गटना में एक गदव पर बैटकर एर्शलेम में सफर करते आया हुआ यह गटना देख तेरा राजा तेरे पास आता है करके कहा गया है वहाँ पर कई लोग उसे यहोसन ना कहेकर उसकी महिमा किये ये भी एक आश्चरे चकत सफर था ये किसका आरंब है क्रूस की भोज का आरंब है क्रूस का भोज कहने से बढ़कर क्रूस पर किया जाने वाला उसका युद्ध का आरंब है इसलिए उसने वहाँ पर अपने आपको राजा के रूप में प्रगट किया मानव जाती के लिए सबसे पहले किया जाने वाला युद्ध और कल्वरी क्रूस पर किया जाने वाला युद्ध है इसलिए वह अपने आपको एक राजा के रूप में वहाँ पर प्रगट किया सबसे पहला युद्ध कुल्गदा आवील नडंद युद्ध वह अपनी क्रूस को उठाते वे कल्गदा नामक उस जगह पर चड़ते वे गया कल्गदा में हुई युद्ध इस युद्ध में इस शत्रु कौन है इस शत्रु पहले से ही नियुक्त किया गया है आदाम एवाल एदेन थोटते विट्ट वेली आकके इंड़ वेलईले परमेशर एखवान एक शब्द कहा वो तेरे सिर्को कुचल डालेगा सर्प को देखर कहा हुआ बाते सर्प में साताने एशेटान उन तलय यही तेरे सिर्को आवर नसुकवा वो कुचल डालेगा अबर यार वो कौन है वो ही स्त्री का भीज है स्त्री का भीज के लाए जाने वाला वो ही एक मात्र हमारा इश्मसी है सारे मानव जाती एक जन्म हुए है सारे मानव जाती का आरंब जो है मा के गर्ब से शुरू होती है लेकिन इश्मसी का आरंब कोई कुवारी का घर्ब नहीं वो आदी में वचन है कुवारी मर्यम के पेट में वचन प्रवेश किया और वो वचन शारिरिक बनने के लिए उसके गर्ब में उत्पन हुआ इसलिए सभी मानव जाती से बढ़कर अमारा इश्मसी विशेश और अनोका है वो हमारा परमेश का पुत्र हमारे लिए मनिश्य का पुत्र बनकर इस पृत्वी में आया इसलिए उसके जन्व में कोई पुरुष का सब आगी नहीं है इसलिए वो स्त्री का भीच के लाए जाता है वो स्त्री का भीच बनकर आने वाला शेतान के सिर को कुचल डालेगा अमारा परमेश रेश मसी ने कहा हुआ बहुश्यवानी उसी दिन शत्रू नियुक्त किया गया वही पुर्राने सर्प जो है ए देन वाटिका में मनिश्यों को बहकाया हुआ शेता परमेशर के विचारों से धूर किया हुआ शेता परमेशर की महिमा को खोदेने का कारण मनावा शेतान वही शेतान परमेशर का शत्रू बना वही मानो जाती का शत्रू उसी शत्रू पर जैपाने के लिए एशु करिस्तो तमद सिलुवै तूकी कोंड़ कोल्गो दावक को बोना अमारा एशु मसी क्रूस को उठा तेवे कोल्गदाँ बर चला लेलूया चिलुवैले नमडे पावंगले शमंदु दीर्था क्रूस पर अमारे पापो को उठालिया थीयादिग्लैं शुमंदू दीर्थ शांती के भिगण को उठालिया ऑमाँरे धुक्क उर शोको उठालिया वुरुपेडी येवर जैत्त myill एक बहुत बड़ा जै उसने पालिया लेलूया केवल क्रूस का बली नहीं लेकिन क्रूस एक बहुत बड़ा विश्वे युद्ध है उस युद्ध के अंत में क्या का गया है दूसरा दियाए पंद्राव वच्छ पढ़िये तुरैत्तनंगलयुम अधिखारंगलयुम ऊरिंदु कोंड़ वेली अरंगमान कोलमा की अवैगलीन मेल सिलुवय ले भेट्टी सिरंदार अलेलूया अलेलूया एन्न अरुमयाग एड़द पट्टि रुकरदु कितने बल्कि शत्रु को खुलम खुला तमाशा किया वस्तान है मानव जाती के शत्रु पर जैपाया वस्तान है ये बच्चन उसे अच्छी तरसे समझाता है प्रदान ताओ अर अधिकारी के उपर उतर कर आदम को यी परमेश ने इस पृत्वी पर एक साशन करने वाला बनाए लेकिन आदम ने सब कुछ शेतान के हाथ में सोब दिया और शेतान इस विश्व का अधिकारी बन कराया लेकिन इश्मसी जब क्रूस पर चड़ कर अपना लहु बहाया तिसरा दिन जी उटने पर शेतान के अधिकार और प्रदान ताओंको को कुल्लम कुल्ला तमाशा किया उसे साबर्त से नष्ट किया अधिकार तैं पुटेंगे ना उसके अधिकार यो को नष्ट किया लेलूया उसके बाद थोड़े देर से उसका पून छिलता रहता है फिर उसके बाद कुछ ये किसे डर नहीं लगता है उसी तरह इस शेटान के भी साथ हुआ क्रूस पर उसके सिर को कुछला दिया अब उसके तंतर के रूपे उसके फून्च के दुआरा क्रिया कर रहा है क्रूस के बाद मानों जाती को बहुत बड़ा जैई मिला है शेटान के अधिकारों को परमेशनी चीन लिया है केवल वो नहीं उसे कुल्लम खुला तमाशा किया ये बहुत अच्छा शब्द है उसे उस पर इन्जाम लगाकर उसे तमाशा बहुत इ रोमियों की बातों को पौल सच्छी तरसे जानता था इसे जब देखते है जहां में रोमियों को राजा युद्ध के ले जाते है जब युद्ध से जैई पाकर लोटते समय रोमियों में बहुत बड़ा एक मोर्चा करते थे राजा अपना राजा का वस्तर पहन कर उस मोर्चा में आता था उसके आगे उस विरोधी देश का राजा या वहां से पकड लाई वे कैदियों को उन सब को बांद कर आगे ले जाते थे जो भी रास्ते में दिखेगा सम उनको मारते थे उन पर तमाशा करते थे और उस शत्रु को भी उसी तरह कुल्लम खुल्ला तमाशा किया उसे लज्जीत किया अधे पोल येस सिल्वाईल साताने जैता उसी तरह अमारा परमेश रेश मसी सेथान पर जैपाया अवने वेडिया रंगमान कोल माखिना उसे खुल्लम खुल्ला तमाशा किया अवने युम अवनोडे यल्ला पिसासीन आविगळ मेलों सिल्वाईले आवर वेट्टि से रंदा सबसे पहला युद्ध अमारा परमेश रेश कर्टि सेथान पर जैपाया जब भी राजा लोग युद्ध में जैपाते हैं तो अपने राजी को स्तापन करते हैं ओडने इस मसी अपने पहले युद्ध में जैपाते हैं इस प्रित्वी में पवित्र आत्मा जी का साशन न्यूक्त किया है कलिश्या को स्थापन किया है कलिश्या को चलाने वाला पवित्र आत्मा जी है पवित्र आत्मा जी की साशन ही इस दुनिया में चल रहा है हमारा ईशु जब प्रत्वी में था थब इसके मारे में कहा लूका ग्यारा बीस में ईशु ने कहा मैं परमेशर के उंगुलियों से शेतान को बगाताउं इसले परमेशर का राज्य तुमारे भीतर आया है मत्ती बारा टाइस में कहा मैं परमेशर के आत्माओं के दुवारा शेतान को बगाताउं इसले परमेशर का राज्य तुमारे भीतर आया है हमारा परमेशर आत्मा की सहायता से इस प्रत्वी में अपना सेवा पूरा किया क्योंकि फुत्र नाम का सारा अधिकार को वहाँ पर खाली करके इस प्रत्वी में आया एक मनिश्य का फुत्र बन कराया इसलिए जब वो बप्तिस्मा लेकर किनारे में पहुंचा तो पवितरात्मा जी उसके उपर उत्रा पवितरात्मा जी अपने अधिकार से सामच से अधिक अधिक से उसे बढ़ा दिया था परिशु तावी इन वल्लमयाल अवर उडियम चेएगा परिशु तावी इन्वेटासे उसने सेवा किया अलवेच उन्नार देवन्टे आल गया देवन्टे राज्यम वंदर करदू इसले उसने कहा पर मेश्वर का राज्य आया है अर वंद नोकम उसका आने का मक्स शेइतान पर जैपाकर परिशु तावी इन्वेटे राज्य तेई पोमील स्थाबिकेव परिशु तावी आनवर इन्द वलक्तु का नप्पिल स्वर्ग से पवितरात्मा जी कोई स्पृत्वी में बेजा परिशु तावी आनवर मेल विट्टर इल कुडि अरुंद नुट्टि रुवद बेर मेल मंदी अरंगिन उप्री कोट्री में जोबी 120 लोग इकटे दे सब पर पवितरात्मा जी आपरुदरा परिशु तावी नाल अरप पट्टार गई परिशु के दुवारा दिये वर्दान के दुवारा अन्य बाश्रा बोलने लगे परिशु के आत्मा से भरे गई उसी दिन तीन जार लोगों दार पांकर कलिश्या में इकटे हुए बसके बाद पांच जार लोगी कटे हुए उद्दार की क्रिया बहुत आई तुरुस से प्रकत हुई पेश मंगलूं कत्रोडे राज्ययम परम्बिन देश्बर में प्रभुका साशन बढ़ने लगा विषबर में पॉलूस के दुबार आपर मेश ने सेवा की स्तापन की ये सब पवितरातमा जी करके करते आया है आज के दिन भी जो सेवा हो रहे पवितरातमा जी की साशन है कलिश्या के बारे में देखिये हम कहीं तो थे कैसे तो भी जीवन बिथा रहे थे लेकिन पवित रात्मा जी अम पर मंड राया हम पर पापों का बेवेद ना दिया एश्वी नर्चे दिये केटो एश्वी के प्रेम को चटकर देखा परिशुत रात्मा जी का भी शेको पाया और पवित रात्मा जी की साशन में भड़ रहे है यही पवित रात्मा जी पर मेशर पूरे राज्ये में क्रिया कर रहा है आज के दिन इस पवित्र आत्मा जी की साशन में आये वे लो आप लोग सव भाग्ये हो क्योंकि इशुने स्थापन किया हुआ राज्ये में आप आये हो अलेलूया इसले इशु मसी का पूरी तरसे मक्सद मनकुलत तई पावत्तिल वड़तल लेना सत्तुरुवई वेलता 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 मानव जाती के पापों पर गिराया हुआ शेयतान को हराना है उसके शाशन को छीन लेने लेना है मनिश्यों के दुवारा वो जैन नहीं पासकेंगे अधनार तमडे परिशुत आवी ये इंद भूला गतले अनपवेट इसलिए अपने पवित्रात माजी को इस प्रत्वी में बेजना है अधना आवीन मोला माग देवन आलके वली पड़ता वेलता वेलता आज की दिन भी इस प्रत्वी में कार्य कर रहा है हमारे बीच में वो उपस्तित है अभी शेख पाएवे लोगों के मन में वो प्रवेश करता है हमारे मन में निवास करके अमारे शरीर को परमेशर का मंदीर बना देता है अब्भी वो हमें मसी के आगमन के लिए तयार कर रहा है अजानक एक दिन वो गटना होने वाली है ईशु स्वर्ग से उतर कर आकाश में आएगा पहले तिसलोनों की कि पुस्तक चौता दिया है 16-17 में हम पड़ते है हमारा परमेश रीशी आर अवार तोड़म प्रदान दूतों की द्वनी के द्वारा और नर्सुंगी के आवाज के साथ आकाश से नीचे उतर आएगा इंद आरवारम एंद शुलो वदर के ये जेजे कार की आवाज जो है वो एम्प्लिफाइट बाइबल में लिखा गया है वो जो है स्वर्ग दूतों की पंकों के बीच में निकलने वाली आवाज वे पर मेश्वर की महिमा करते वे वहां पर आएंगे करोड करोड दूतों के बीच में अमारा इशु आएगा प्रदान दूतों की आवाज जैसे एक बहुत बड़ा प्रदान मंत्री जी जब आते हैं तो आगे से एक साइरिन की आवाज सुनाई देती है उसी तरज महा इशु आएंगे तम महा पर प्रदान दूतों की आवाज सुनाई देगी बीच में प्रवेश करने वाले प्रदान दातों की सार्यादी खारों को नस्ट कर देता है और नर्सिंगे की आवाज के साथ अमारा इशु आएंगा तैयार हो जाएंगे निकल जाएंगे एंगर खाख वुद पड़गर एकाळां इसी लिए फूंग आजाने वाला नर्सिंगा ऐसे आखास से पर मेशर उत्तर आएगा लगातार उस वच्चन में पड़ते हैं जो कोई प्रभू में मरे है वो पहले जी उठेंगे मसी में जो मरे है वो पहले जी उठेंगे एक मात्रशन में इस वाखा इत्तिल वरुम पड़ते इत्तिल यो आखाश में दिखाए देते समय जो कोई कितने दिनों से पर मेश्वर के लिए तफनाए गये मर कर तफनाए गये लोग उनकी प्राण विश्राम स्थान में विश्राम पाता है उनका शरीर कप्रस्तान से उठेगी परिशुत आवियान उड़े वर अर्पुदस सेयल यही पवीत रात्मा जी का भूत कार्य है अब नमड़े सारी रंगले वीर फिकर अवर एंड रोमर एट पदिनोंड चुल गरदु रोमिया आठ एक में लिखा गया है कि वा अमारे शरीरों को जिलाता है परिशुत आवियान वर वीरोड यड़ुपवा खवीत रात्मा जी जी जीवीत उठाएगा अवर गड़ मार इस प्रकार सदा यहवा के संग रहेंगे सबसे पहले मरे वे जब जी उठकर जाएंगे लगातार उसी दिन जो जीवीत है क्रिस्तुवुकुल एरकर वर गड़ुपवा जो उठालिया जाने के लिए तयार है अपने यह एड़ुपवा पड़ुपवा एश्वी के साथ हम बड़े क्यों उठालिये जाने के दिनतर अवी राजिया ववित्राइदा आत्माजी का साश्वा इंकालम कलिश्या का काल में रच्शिप इंकाल हमारा उध्दार काल लेलुया इन्द रच्षान्यागा तिलवाल नदे खुण्ड़ करो एस उध्दार की काल में झी रहे है हमें तस्सलिऄ देने के लिए हमें भल्वंद करने के लिए कलिष्या है हमें मसीह के आगमन परिछुत करने के लिए पवित्रात्मा जी है हमारे हातों में पवित्र शास्त्र है यह स में जीने वाले परमेशर के लोगों आप अपने जीवन को फिर से जिदार करने की इश्व जल्दी आएगा ताले लार कलाम ये रविलार कलाम बले रात हो या दिन हो यह पुड़ माई तमाईर कवेंडों हमेशा में तयार रहे ना है मनंदुर मिनाया क्या तुम मन फिराए हो क्या तुम डूब कर बप्ति समालिये हो तुम परमेश्वर के आतमा पाये हो या पवित्र शास्त्र जी ने जो छोड़ने को कायों से चोड़कर तुम पवित्र हुए हो क्या तुम यहवा की कलिश्या में जुड़े हो अपोस उड़े उवदेशतिल तरित्र कराया क्या प्रेरितों के संदेश्वे में जुड़े हो क्या सभागिता में रोटी तोड़ने में तुम सभागी हो क्या प्रात्ना में बने हो सिद्ध हो बढ़ने के लिए क्या तुम आगे भढ़ रहे हो या तो आज के दिन निरने लिजिए इसमें कौन सी बातों में तुम रुखे गए हो आपका जीवन आगे बढ़ना है मैं उदार पाया हू इसी बात में संतुष्टो कर बैटना नहीं है सिद्ध होने के लिए मैं आगे बढ़ते जाना है अमारी पवित्रता और भी निपून होना है अमारी सुभाव में अच्छी तरह से रूपांतर होना है यह वा के लिए जो काम करना है वो किया जाए इस प्रकार मसी में बढ़ने वाले बनेंगे अमारी चाहत और इच्छ स्वर्ग की और फिराएंगे हम दुनिया की बातों में बंदे न रहे कभी भी नरसिंगा फूंगे उसके लिए जी उटाए जाने के लिएं तयार है हमारा मन इस दुनिया की स्ने से बरे न रहे इश्वर्य प्रेम से बरे रहे इश्वर्य जल्दी आ रहा है अवित्रात्मा जी हमारे अंदर क्रिया करके अमें तयार करना है इस कन्वेंशन के दिनों में पाया हुआ शब्द इंगल पिट्ट्ट गोंड देवन डे किरिये गए आपने पाया हुआ पर मेश्र की क्रिया इंद बढ़ा खतली विट्ट वट्ट पोई वड़ा देरंगे इसी केंपस में चोड़ करना जाना वाट के ले तोड़न देट चल लेंगे उसे लगातर अपनी जीवन में अभ्यास करना मसी में बढ़ते जाना परशुत मागे पव महापर एक अच्चमबा काम प्रगट होगा उठा लिए गए पवित्र लोग वैसी इशु के साथ जुड़े जाकर येल आंट गई साथ साल मेमने के विवाह की जेवनार में अनद मगल्चियान नटकले अनबोव करेंगे नाम परलोगतिले देवनिकम उनबागे परमेशर के सामने मेमने के सामने मसी में मरेवे जी उटकर उसी दिन उठालियेगे हम सब एक साथ रहेंगे साथ साल पिता परमेशर ईशु को आदर करेगा ईशु मसीख रूस पर चड़ा इसलिए ये लोग स्वर्ग पर आप होंचे है ईशु हम हर्रे को पिता से मुलाकात करेगा हमारे बारे में ईशु कबूल करेगा पिता के सामने अर दूतों के सामने मैं कबूल करूंगा करके परमेशर ने कहा है के वल वो नहीं मेरा फल परमेशर के साल आम इस दुनिया में जो पवित्र जीवन भिता उसका प्रती फल पोदगल सही ते कारियंग जो भी आमने भोज उठाय उसका प्रती बारेंग पर्मेशर के लिए खिया गया सेवा पर्मेशर के लिए दिया हुआ सबका प्रतीफल एक लोटा पानी भी दिया हो अधरकुम प्रतीफल उसका भी प्रतीफल मिलेगा सारे कामों का फल इश्यों को देगा साथ साल जम अहापर आनंद होगी इस प्रत्वी में अंधिकरिस्थुवी नाच्ची नडएवो एश्यों वंद नमें एड़ुत्थु कोल्ण बूद एश्यों मसी जम अमें उठाले जाएगा पवित्रात्माजी का साश है अड़ते मरवडियों सत्त्रुवी नाळगी फिरसे शत्रों का साश है ये लांड गई साथ साल अंध पढ़यों पामबाईयों सात्ता पुराने सर्पुरूपी शेटान अंधिकरिस्थु एंगरवने अभिशेगं बन्नी अंति मसीही नाम कहन करने वाले विक्ति को अभिशेग करके बेद तुन बड़ी नाम पार्कमबड़ अवन और अरसीयल तले बनागे रुक कोड़ों सास्त्र के द्वार आइदियम देखेंगे तो एक सरकार का नेता भी बन सकता है इस सारे देश के राज्यों को वह चीट लेगा एकी चाते में ले आएगा उसके साथ एक जूटा नभी अवन इम इन्द शातान अभिशेकम बनवा उसे भी शेतान अभिशे करेगा अवन उर मदत तले वनागे रुपा वो एक धार्मिक नेता होगा इंद रंडम सेरंद ये दोनों मिलक शातानों उड़ सेरंद शेतान के साथ मिलकर मू इस दुनिया पर साशन करेंगे अलेलूया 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 अबर गल्ड़ पट्वर ले उपत्रों बनवार वे लोग जो भी छुडाएंगे हैं जो हाथ चोड़े गए उनको बत्र सताएंगे इस्यों के आगमन में जो उठानी लीगे हैं ये आप तैयार ना रहेंग इड़त्वकल पड़ मुडिया आप नहीं उठा लिये जाएंगे है ये वड़ पड़ वे रहेंगे है जो छोड़े गए वह अंती मसी की साशन में प्रवेश करेंगे अवन तनुड़े विकरते वनंग सोरुबते वनंग चोल्लूवा वे अपने मूर्ती को पूझा करने के कहेगा अवने मुत्रय अरनुटर बतार तरीके चोल्लूवा वह अपना मुहर चेसो चियासर पहनने को कहेगा अटे नंडु सम्ना वेदी नहीं करेंगे शाप्ड़ कुड़ वली इरकाद खाना भी नहीं मिलेगा वो यतले यह अनुपोई के मुडिया एक दुन्या में कु कैसे जी सकेंगे उतना ही क्रूर करेंगे लोग इंकार कर देंगे खड़े रेने पाएंगे उस मुहर को धारन कर लेंगे उसका मुहर एदी दारन कर ले अगनी और गंदक के जील के पात रहे उसके बाद उसको कोई मोखा नहीं मिलेगा अनन्त अनन्त काल तक वह न्याई के दिन में इची बिताए ला है एक छोटी सी बीड अधले निलाई निर्पार उसी में ठीकेंगे लेलुया अलेलुया अलेलुया अवर गड़ा पड़ तुम बढ़िया उनको बलवन्द करने के लिए रंड़ साची गड़ाई करतर अनु सुल्लुवार के लिए बाउशेवानी के हैंगे अवला अर्पुद अंगले नडपी पारें अध्भुद काम प्रगट करेंगे अवर गलिंद अंधिक्रिस्त्विनाल उत्रों पड़कर काईवड़ पट्ट मक्कड़ के उधाविया इर पार वे अंतिमसी के दुआरा छु अंतिमसी इन दोनों को घात करेंगा उनका शरीर एरसलेम के सड़कों पर गिरादेगा उलगम पार पार गई सारे दुनिया के लोग इसे देखेंगे इसे देखते समय तुदीर अवी अवर गलु कुल वरो अच्छानक परमेशर के आत्मा उनके अंदर जीवन होगी मरित उठेंगे और वो वेसी स्वर्ग में उठा लिये जाएंगे अलेलूया एरकन वे वर वीर्थड़दल नड़ंद पेले ही एक पुनरतान हुआ अधे नान सुन्ने उसी के बारे में मैंने बताया एशु जब आकाश में दिखाय देगा तब एक पुनरतान अधे उसके साथ उसके बारे में कहा गया था कुप्रत्तम प्रती फल का ज्वनरतान अधिकर सुविनाची इन पादी इले एस अंती मसी के मार्ग में दुरेंड साची कल वीर्थड़वारे ये दोनों गवाहों जी उठेंगे अवर्गल पर लोत्तु के रिचल्वारे वे स्वर्ग पर चड के दिन इन अंती मसी अधिक वृति से कार्य करेगा वो यहुदियों के विरोध भी क्रिया करेगा भूवियल्लां भयकरमान थी में अन्दु प्रत्वी बर में कुरूर बरी बाते प्रगट होगी अब जो मसी के लिए खड़े हैं उनके लिए दो गवाहों के भी सहायता नह कलिश्या नहीं पवित्रात्माजी नहीं पूरी तरसे खाली पनार अंधियार अबरा हुआ जगर अना आल इन्द एल आंड़कल अंधिकरिस्तों नाट्ची लें लेकिनी साथ साल के अंति मसी में और सिरु कूट्टां केवल कुछ बीड के लो इस मुहर का दारन नहीं करें हमने जो पाया है इशुकों में पानाई है उस दीन हम तयार नहीं ते इसलिए हम छोड़े गये लेकिन अभी कुछ भी हो जाए हमें किसी भी तरसे इशुकों पाना है वे लोग इपरतमान में जी नहीं सकेंगे रत्त साचिकलाई मरी पारेंगे वे लहु बहा कर अपना प् एसे लहु बहा कर मरने वाले 7 वरडंगल मुडियं भऴुदु साथ साल के समात्त में अवर्गल वह इरत्त लब वारेगे लोग जी उठेंगे अलेलुया अलेलुया अले लागЛ वहल बहा कर मरे वों कि पुनरता प्रकाशीत वाकी के उन्दी करिस्तुवीन आच्ची मुडिवुद के वरं पुड़ुदु जब वो साथ्वा साल का अंती मसी का साशन पूरा होगा फिर से ईशू तर आएगा प्रकाशीत वाकी के उन्नीस ब्ग्यारा से जब नीचे पड़ते हैं वहाँ पर ईशू का दूसरा आगमन के बारे में बताया गया है वो प्रित्वी पर आने वाली आगमन तसलोनी के उल्ले सोल्लपट दा आगायत्तिल वरगर वरगई पर्शुत वान गलाई तमोड सेर्थ कोड़ों पड़ी वरगर वरगई पवित्र लोगों को अपने साथ जोड लेने के लिए आने वाली आगमन साथ साल के अंती मसी की साशन के बार ईशू उतर आएगा श्वेद गोडे पर चड़ कर आएगा उसके साथ स्वर्ग की सेना भी उतर आएँगे उस दीन स्वर्ग की सेना खोण रहेंगे तूदर गुट्टां तूथों का संग परिशतों अंगल गुट्टां पवित्रों की भीड एड़ वर्षत कमनाडी परिशतों अंगल गुट्टां मेला वंदा ची क्योंकि साथ साल के पेले ही पवित्र लोग उपर उठा लिए गए तूदर गुट्टों के संग और हम भी ईश्व के साथ आएंगे एशु जैतुन के पहाड़ पर आकर उत्रेगा तब वहां पर द्वित्य युद्ध शुरू होगा इस द्वित्य युद्ध के बारे में अधि हंगे नडग वो कहा पर होगी प्रकाशित्वा के सोला सोला केता है अर्गमदो नामकिस्तान पर द्वित्य युद्ध होने वाला है एशु क्रिस्थ वानति लोंद यरंगी वर्वार जब ईश्वा का से उतर आएगा अवर गेदर आगे उसके विरोध में अंती क्रिस्थ वानतिर के तर्शियम साथ आनम अंती मसी जूटा नभी और शेयतान अपने वाचा की एवे साशन के लोगों को लेकर एशु वसी के विरोध युद्ध करने कले आएगे इंगे इस द्वित्य युद्ध का स्थान हर्मगी दो शत्रू तीन जन उंडे मिर्गमा ये अंती क्रिस्थ एक तो जानवर रूपी अंती मसी प्रकाशित्वा के सत्रा म लेकर चौदात है अड़त दागे अंदर कला तिर्क दरसी आगी है वो मीलं देलंपी वरगरम उसके बाद जूटा नभी के लाए जाने वाला पृत्वी से उठा उठकर आने वाला जानवर अवने कुरित्व मंगे इस उल्ला पट्रिकर दे वहां पर लिखा गया है अड़ जोला वो कि दुवर से आग शॉला पट्रिकर दे इसके बारे में एक एक करके बताया गया है अधुटे विलक अंगल उसका समझ वेडिपड़ी पढ़त ले पला पगदी गली ले चॉला पट्रिक प्रकाशित्वा के के बागों में बताया गया है अन्यलिन पुस्तगत फिर वो पशू और जूटा नभी उसकी सेना ये खोड़े पर चड़े वे के साथ अवर उडे सेना से लडने के लिए इकटे वे देखा अलेलुया इंद युद्ध तिले मून्द उस्पुक्ये सत्र गई इस युद्ध में तीन शत्रू शातान अंधिकर्श्चू कल दिर् प्रत्वी की राजाए इंद कुट्ट तोड़ एस युद्ध मनवा इन सेनाओं के साथ इशू युद्ध करेगा अबर वा इन पट्टे यत ताल इंद युद्ध तैसे वार इंड बाइबल चोल लगरत लिखा गया है कि वह अपनी मू की भोली से उस पर युद्ध करेगा कोल्गदा की युद्ध में लहु के दुआरा किया अपनी लहु बहाकर अवर अंद युद्ध को पूरा किया अधु वह एक आश्च्रे चकीत युद्ध है इंद रड़ा वद युद्ध ताल चेवा अपनी मू की तल्वार से करेगा वा इन पट्टे मेंडाल वार्त यु हर्मगिदोन के युद्ध में भी परमेश जैए पाएगा अंद युद्ध का अंत क्या है पत्तन बदाम अधिगारम इर्वदाम वस्वावचन अपड़ु मिर्गम पटिके पट्टादु तब पशु पकड़ा जाएगा अंधिकरुस्द पटिके पट्टा अंती मसी जो कोई पशु की चाप थी और जो कोई मूर्थी की पूजा करते थे और जो कोई बर्माएगे थे सब पकड़े गए अंद इरुवर्म कंदगम अक्किनी अकंदगम एरी गरह अक्किनी गड़ली ले विलोड़े तल्ड़ पट्टा रिए दोनों जीते जी उस आग की जील म जो घंधक से जलती है डाले गए उत्तिन मुर्णी वह पा रिंगे इस युद्ध का अंत को देखिए येसुड़े वार्तिक मन भाई निरकम दी आध बड़ी एशु के सेने के सामने खडए नरल्स पाते वे वे दोनों आग की जील में गंदक से जलती वे उसे डाले जाएंगे 21 स्ववचे सेश लोग बाकी के सेश लोग का मतलब सारे पृत्वी के राजाए और बाकी के लोग उस गोडे की सवार की तलवार से जो उसके मूँसे निकलती ती मार डाले गए एशु के वचन से मारे गए सब बक्षी उनके मास से तुरुप्त हो गए यहाँ पर बहुत बड़ा महा संग्र होगी लिखा गया है कि गोडे की सवार तक उनके लगु बहती जाएगी आकाश की पक्षी उनके मास को केई साल तक खाते रहेंगे इपड़ी वर युद्ध तिल एशु जैया मड़पा एला सत्रुएं जैतिटारा सारे शैतान पर जैपाया मैंने तीन सत्रु कहा था और भी एक जन बागी है आप लोग ध्यान से सुने रहेंगे तो आपको समझ में आएगा सर्प रूपी शैतान जो समुद्र से चड़कर आने वाला अंतिमसी प्रित्वी पर से चड़ाने वाला जूटा नभी अभी तक जो अंतिमसी और जूटा नभी पकड़ा गया है उनको आग जलते वे गंतक में फेक्टिया बागी सब को मार डाला अभी और एक जन है अंद शैतान अंद पढ़य पाम्बू पुराना सार उसके साथ क्या किया जाएगा तोलंद पारिंगे लगातार देख्ये वडिपड़तल इरुवद वन्दू प्रकाशित वाक्ये बीस एक उरु दूदन पादालतिन तिरवगोलयं परिया शंगलियं फिर मेने एक स्वर्ग दूद को स्वर्ग से उतरते देखा जिसके हात में कुंड की कुंजी और एक बड़ी जंजीर थी सेंडुम् सातानंडुम् चोल्लपट्ट पड़य पामबाईये वलुसर्पत्ते अवन बुडित्तु अधे आहिरम वर्षम अलवं कट्टि वैत्तु अंद आहिरम वर्षम निरेवेरम वरक्यों अधी जनंगले मोसंबो काद बोडिकी अधे पादालतिले तल्ली अड़ैत् उसने उस अजगर अर्तान पुराने सापको जो इबलीस और शेतान है पकड़के हजार वर्ष के लिए बांद दिया और उसे अता खुंड में डालकर बंद कर दिया और इस पर मुहर लगा दी कि वह हजार वर्ष के पूरे होने तर जाती जाती लोगों को फिर न बर्माये उसके बात अवश्य है कि वह तोड़ी देर किले फिर खोला जाए इस युद्ध के अन्त में शेतान को कुंड में डालकर बंद कर दिया बाकी जो दो थे उनको तुरंद आग की जील में डखल कर उनका न्याय चुका दिया वो ही अन्त में जाने वाला स्थान है वहाँ जो जाएगा वो फिर से वापस नहीं आएगा वो युगान युग उसी में तडपता रहेगा लेकिन शेयतान को अभीसे आग के जील में डालना नहीं चाहा इस हर्मगोदोन के युद्ध में शाथान को कुंड में बंद किया हजार साल तक अदक्के परग विटदले आखकुम डोक्क तोड़ु उसे करने के बाद उसे चुडाने के विचार में आएगली इन मेल उटका अंदार गया और उनको न्याई करने का अदिखार दिया गया ये हजार साल की साशन को तुल्ला में बताये गया है साथ साल की अंती मसी की साशन की समाप्त में ईशु आकर हर्मगदोन युद्ध में जैपाकर हजार वर्श इस पृत्वी में राजी करेगा अगला फिर देखिये ईशु मसी की गवाई की रूप में जो कोई पर मेशर की वच्चन की दुवारे मरे वे है उनकी प्राण को जिनोंने न उस पशू की और न उसकी मूर्थी की पूजा कीती उनको में ने देखा ये ही मैंने कहा कि लहू बहा कर जीवन डिये विलो क्रिस्ट वोड़ने गूटाए मसी के साथ आई रवर्ष मारसांटा लगे आजार वर्ष राज्य करेंगे यालेवे शेश्ष लोग अधा बर्श मलव हूं रुक्ष आज़ु खेए उस अजार वर्ष तक जी ने उठे इदु वे मुदलाम उयृत्तळुद यही प्रतम्प आपना रतान के भागी है परशुतावानम बाक्यवानमा इरकरां वही पवीत्र वेव्विक्ति और सो भाग्या है इवर्गल मेल इरंडा मरनत का अधिकार मिल लई इन पर पहला पुनरतान का कोई अधिकार नहीं इरंडा मरनम एंडाल अकिनिक अडल एदी पहला ममृत्यू क मतलब आजिए का आग वर्गल देवनकुम क्रिस्टू कुमन बागया आसारियर आयरंद अवरोडे कोड़ा आयरम वर्शार साल वार के लोग मसी के साथ आयाज के रूप में हजार वर्ष तक राज्य करते रहेंगे इंगे परिशुतावानम अनय वरू सेरंद यहाँ पर साथ इस पृत्वी में राज्य करेंगे करके लिखा गया है मुदर पलन विर्थल दली लिए मिन अवर गया उस प्रतम फल्के पुनरतान में जी उटेंवे लो पर्टवर गया जो कोई उठा लिए गया है रंड़ शाची है वो दो गवाहों रत्त साची है यह लहू बहाई लोग और सव भाग्य लोग है यह लोग आग के जील में नहीं जाएंगे इवर्गल एशु ओड अरसाड़ कर गुट्टा वे इशु के साथ साशन करने वाले इपड़ नमुड़े कार्य तुक्वार वो अभी हम हमारी बातों में आएंगे इरंडावद युद्वां दूस हजार वर्ष का राज्य अलेलूया मुदल युद्व मुडिंद परिशुतावी इन राज्य स्थाभिक्य पट्टदे प्रतम युद्ध के समाप्त में पवित्रात्माजी का साशन शुरू हुआ रंडावद युद्व मुडियम बढ़दे जब दुसरा युद्व समाप् युद्व पाड़ें परिशुतान अखरत एली रिकुमेंड बाइबल करते हैं लोगों की चामनी पवित्र नगर में होगी करके कहा गया है कि अलेलूया में पांच साल की साशन के लिए कितने ही उत लिवत न्हीं बपुमें लेकिन इसी पृत्वी में परमेश्र हमाओ लि मैं भी कभी सोच कर देखता हूँ यह सब क्यों नेरा परलो तो कुंड़ बैटार ले सीधा स्वर्ग ले गया वहीं पर रखना चीए था फिर से क्यों पृत्वी में लाया आज जार वर्ष इस पृत्वी में राज्य करना है उसका गुप्त उसी के पास है लेकिन मैं नम्र से सोचता हूँ इस फृत्वी में जब कितने लोग इशु को टुकराते हैं इस जोटी सी भीड़ इशु के लिए उठा है यतन्यों निंदे अवामान मान वोई तो कितनी ही निंदार अपमान सहें पृत्वी मेरे लोगों को इस फृत्वी में हजार वर्ष में आदर करूंग अधिक परक नितियम उसके बाद अनंत काल एसे पर मेश्वर की इच्छा है अलेलूया इसमें भी एक बड़ी गुप्त बात है अब राम को की वी प्रतिग्या अंद संद दिक्यों और काल उसके वंश के लिए दीगुई वां पृत्वी को अनुबोव करने के लिए वो भी इसमें पूरा होता है अधिक टंगल आचरियो मानवर मेश्विर के निरने बहुति आश्रे जती है अग्वेवर आई रवर डार साच्छी नमगत वैतर करा है हजार वर्ष का राज्जी पर मेश्र आमारे इदे भूमी ले मिगंद नीधी उंडाय रखो प्रत्वी में अध इसी प्रत्वी में हमारे लेक धार्मिक राज्य रखा है इसा होगा कि वह सिह जो है दूसरे जानवर को पकड़ कर खाने नहीं सकेगा वह एक पशूप बैल के समान घास खाएगा साप तसेगा नहीं बच्छों के साथ खेलेगा नहीं तुपार कमडिया अधा और आरा साल इसी प्रत्वी में अधुदान अर्पुदां वही अध्भूत है तोड़ा सोच के देखिए शेयतान को बंद करने पर प्रत्वी में शांती हो जाता है कोई युद्ध और लडाई नहीं साब भी टसना नहीं जानता है सबका कारण यहीं है आमेन आमेन वह कुड़ूंप त सारी समस्या का कारण वही है कलिश्या का सारा समस्या का कारण वही है इसले पर मेशर के लोग बड़े समस्दार से लेना है कभी मनिश्य के विरोध नहीं जाना है मनिश्य बहुत बिचार है यही अपने हाथ में लेकर उनको उस्तमाल करता है इसलिए कभी मनिश्यों का सामना ना करते हुए उनके पीछे क्रिया करने वाले शेयतान पर जैपाना है यही कोई आपसे लड़ता है तुरंद अपने मन में उस लड़ाई के आत्मा को भगाना है तब वो अगला शब्द बोल नहीं पाएगा यही शेयतान की सहायता नहीं हो तो जगणा नहीं हो सकता उस आत्मा के विरोध हमेशा युद्ध करते रहे ना है इसलिए कभी किसी आदमी के सामने जाकर यह ने कहना कि तु शेयतान जा वो बहुत बड़ी समस्या बन जाएगी मन के अंदर शत्रु की कामों को ठसते रहो लगातार सारी विरोध बंदूर हो जाएगी यह सारे भूरा शेयतान का काम ही इस प्रकार करता है लेकिन परमेश्य को सिद्ध रूप से बनाया है मनिश्य परमेश्य के रूप अनुसार बनाया गया है वो सचाई से ऐसा काम नहीं कर सकेगा लेकिन करने को रखता है शेयतान एक सही उदार आपना जैल पोटा उड़ना है उसे बंद करने पर सारा प्रुत्वी रूपांत रो जाता है हलेलूया हलेलूया उँग कुडुम्बत ले किरिये जेर साथान तुरत निंगे ना उँग कुडुम्ब में मर रुपमाई येदि आपके परिवार में कार्ये करने वाले शेतान को बगाद होगे तो आपके परिवार में शांती हो जाएगी हलेलूया सबसे प्रतम यूद्ध कुल्गदा में हुआ येशू साताने जैता ईशू शेतान पर जैपाया पवितरात्मा जी कार राज्य स्थापन किया दुसरा यूद्ध हर्मगदोन में उने वाला है आपने हजार वर्ष की राज्य को वहाँ पर स्थापन करेगा हलेलूया आईरम वरुडं आलुगै सेवा आंडवर येशु तामे आईरम वरुडं आलुगै सेवा आंडवर येशु तामे नीदी समाधानम निरेंदे इरुकों जोधी इन आलुगैलू मेगमीरि एसु राज्य वेगम् वारारी किरिस्टू कुले अरित्तोरल्ला किलम्पीय येळुम् विडवा किरिस्टू कुले अरित्तोरल्ला किलम्पीय येळुम् विडवा मरिकादी इरुकों परिसु तरलल्ला परंदे पोवारे मीगमीरि इसु राज्य वेगम् वारारी पाडवटोर्कु पलनली पादी पाडवटवदामी पाडवटोंगी बलनली पाडवटवदामी तूडोंगा मात्तो तूरै विल्ल्ला पालनै रूविय आलि थिडवा तूडोंगा मात्तो तूरै विल्ला पालनै रूविय आलि थिडवा वीड़ वीडिली सीराज्य, वीड़ वारारी आईरम वर्शं, आलुदिसीम, आण्डवरी सुधामी आईरम वर्शं, आलुदिसीम, आण्डवरी सुधामी नीदी समाधा नम् निरैंदे इरुद्ट, जोधी मालुगेइल नीदी समाधा नम् निरैंदे इरुद्ट, जोधी मालुगेः नीदी समाधा निरैंदे इरुद्ट, जोधी माधा निरैंदे आण्डवरी सुधामी पारी अग्मैगिल्ग दारी निमुंग वर्ला वर्वार विर्वार विर्थ मेल वेनि रूगी थी करिंगे पिस्टे पीजिन आगे अदोना पिस्टे राजा ने तेगे वारारे किस्टे राजा ने पार आप आप आपर एव्या ओन्रावद युद्ध तो तेगुरित पार कला तृत्तिय युद्ध के बारे में देखेंगे प्रित्वी के चारो तरफ से राज्य पर कोगोन और माखोन को नस्ट करने के लिए उनको युद्ध में जुडा लेने के लिए निकल पडेगा उनकी गिंती समुद्र की बालू के बराबर होगी वो पूरे प्रितिवे पर फैल कर पवित्र लोगों की चावनी पिरियमान नगर तैयम पिरिये नगर को वाला इंदु कोंडा रुके खेर लेंगे अलेलूया अभी शेयतान यहाँ पर छुटकारा पाया उड़ने अवन सेंडर जो तुरंद जाकर गोग अर्मागोग नामक विक्तियों को अपने हाथों में लेकर उनकी नेताओं में कई लोगों को इखटा करके समुद्र के बालू के बरोबर में इशु के विरोध उठाता है हजार वर्ष के राज्य में रहेवे लोग इसके जाने पर उनके हाथ में गिर जाते है इशु के विरोध उठ जाते है समुद्र के बालू के बरोबर लोग पृत्वी भर फैल कर परिये नगर का मतलब इर्षले परिये नगर का मतलब हम जहां पर रहते हैं वो रहते हुआ स्थान आम हजार वर्ष के राज्य में तेजो में शरीर के साथ हैं हमेशा ईशु के साथ रहेंगे इसलिए फिरसे मुंबे में आकर रहेंगे करके नहीं सोचना इशु जहां रहेंगे वहीं पर हम भी रहेंगे प्रियमान नगरमा इरसलेम इरसलेम को गयर लेते हैं इशुबी वहीं पर हैं हम भी है अब ये आकर गयर लिया तिसरा युद्ध जग इरसलेम शत्रु पलयांद साथान शत्रु वही पुराना शेटान उसके साथ गोग और मागों की भी अब तृत्य युद्ध शुरू हुआ है लगातर हम देखेंगे नौवावचन की बीच में तब वहाँ पर अस्वर्ग से आग उतरा कर उन्हें बस्म कर दिया ये युद्ध आग के दुआरा जैई पाया युद्ध में परमेशन अपने मूगी तल्वार रूपी वचन से जैई पाया युद्ध मा ये युद्ध ये ये युद्ध में पिता परमेश्वर स्वर्ग से आग उतार दिया सारी बीड बस्म किये गए इश्व वहाँ पर जैई पाया हम भी उसके साथ खड़े रेंगी अलेलुया पत्तावद वस्वनों उन पर बरमाने वाला शेतान जिसमें वो पशू और जूटा बहुश्य दकता भी होगा आग और गंदक की उस जील में डाल दिया जाएंगे और वे रात दिन युगान युग पीडा में तड़पते रहेंगे इर्शलेम के युद्ध के अंत में शेतान का न्याय चुका कर उसे आग और गंदक के जील में डाल दिया उनके लिए और उनकी दूतों के लिए तयार किया गया वास्थान केवल वोर नहीं उसके सारे दूत भी वहाँ पर जाएंगे शेतान के बीड साब मिलकर वहाँ पर डाल दिया जाएंगे लगातरम देखते हैं ग्यारा वचन से लेकर पंदरा वचन ते ये शुकरुस्त परिया वेल्लै सिंगासन तुलुकांद उलख मुलुवद इन्याईंद इरपार अले गुरुत नेट्रे के नाम ध्यानी तो उसके बारे में हमने कल के दिन भ्यान किया अधन पिरपाड उसके बाद इरवत्य वंडराम अधिखारत ले एक्की स्वाधियाई में मुदल रंड वसनंगल पार्कम पड़ुद पहला दो वचन कों पड़ते हैं पुरानी आकाश लोप हो गई इंद पूमी उलिंद भोगो ये पृत्वी भी मिठ जाएगी आग से जला दिया जाएगा करके लिख पुदिया वानतियम पुदिया भूमी अंगंडे नए आकाश और नई पृत्वी को देखा वंड़ाम वसन दिले दुसरा वचन में पुदिया यरिसलेम आगे परिशुत्त नगरत पवीत्र नगर नए इरशलेम को देवनड़तिले रंद परलो ते विट्टिक रंगी वरक स्वर्ग से परमेशर के पासे उतरते देखा अलेलूया इपड़ते यलावच को मुडिव वंद विठ्थ दे अब सबका अंत आ चुका है इस पृत्वी को परमेशर नास करना है इस आकाश को भी रोल दिया है नए आकाश बूमी नए पृत्वी समुद्थर ते यंगे कान विल्ले एंडियो बाँ चुल्लिकरा और वहाँ पर समुद्र ना रहा करके युहन्ना केता है अधुमट मले वर्केवल नहीं परलोगतिले रुण्दी स्वर्ग से परिशुत्त नगरां पवीत्र परमेश्युर का नगर नगर नए एरशले प्रत्वी का एरशलेम नहीं परम जोती के पिता की और से उतर आता है इसके बारे में इश्व ने पहले से कहा है योवान पादिनान का मदिगारम यहना चोदा वाधियां में पहला दो वचन तुमारा मन नहीं को शोकी थो नहीं डर हो मेरे पिता के घर में अनेक निवास्तान है मैं तुमारे लिए एक स्थान तयार करने जा रहा हूँ तयार करने के बाद मैं फिर से आकर मैं तुमको अपने साथ ले जाओगा ऐसे कहते हुए इश्व उपर उठा लिया गया इसलिए अब भी उस नगर का काम वहाँ पर शुरू है जारी है यह सच है इस दुनिया में जिसका भी नाम जीवन के पुस्तक में लिखा जाता है अब हर्रे के लिए वहाँ पर निवास्तान तयार किया जाता है आपके आत्मीक जीवन में जितनी बड़ोती है उतनी आपके निवास्तान वहाँ पर विस्तार होती है आज के दिन जब हम प्रुत्वी से देखते हैं तो चांद को देखते हैं अधे पोल वर सैटलाइट सिट्टी आगा दिया रंगी बंद निक्क उसी तरव ग्रह के समान उतर आकर खड़ा रहेगा नया प्रुत्वी को वही जोती देगा अंद पठनंदान मोच पठना वही नगर जो है स्वर्गिय नगर है अनंद काल पर साष्ण करने वाला नगर है लगातर 21 स्वाध्याई से लेकर 22 स्वाध्याई के चौता वचन तक्वे लिखा गया है वही हम रहने वाला स्थान है पिता भान पर अंगे रुपा पिता वहाँ पर होगा आठीकुट्यान पर आगी एस कुस्त्तव आंगे रुपा मेमना इश्व मसीवी वहाँ पर रहेग बार प्रकार की जीवन के विरिक्ष देने वाले फल वहाँ पर दिखाई देंगे सारे नवरतन की पत्रों से सारे सड़क बनाए जाएंगे हर एक दर्वाजा में मोती बसाए जाएगा कितने अच्छी तरह से सज्जा कर लिखा गया है ऐसे एक तेजो में शहर को परमेश्रमारे लिए तयार किया है वहाँ पर परमेश्रम को ले जाएगा अलेलुया अपड़ देवनोडे तिट्टम नरवेरो तब परमेश्र का योजना पूरी होगी आदम से शुरूई मानो जाते की योजना वहाँ पर पूरा होगा स्वर्ग से उठेवे एक उचे शब्द को मैंने सुना देख परमेश्रम का डेरा मनुष्य के बीच में है वो उनके साथ डेरा करेगा वे उसके लोग होंगे देवन तामे अवर्गलोडे कूड इरंद और परमेश्रम आप उसके साथ रहेगा आवर्गलोडे देवना इरुपा आरु उनका परमेश्र होगा लेलुया हमारे द्यान की विचार में प्रत्तम युद्ध की समात्व में पवित्रा आत्मा जी की साशन शुरू हुई जैसे ही द्वित्य युद्य हर्मोह दोन में समाप्ट हुई इश्मसी की शाषन शुरू हुई जैसे ही तृत्य युद्य अर्षिले में समाप्त हुआ किसका राज्य स्थापन किया जाएगा पेले कुरुंतियों की पुस्तक 15 वादियाएं 24 वचन पडिये उसके बाद अंत होगा उस समय वो सारी प्रदान्ता और सारा अधिकार और सारे सामर्त को अंत करके राज्य को परमेशर पिता के हाथ में सौप देगा अब अधुवरे के आवर आलगे जिया मरंदार ने तप्पा नन चिरवेंटा ये गलत न समझना की तब तक कोई पिता का राज्य न था सदा सर्वदा वही राज्य करता है अनाल लेकिन ये मानो जाती पर का योजना प्रित्वी में परमेशर ने शुरू किया लेकिन उसके केई हजारो हजारो ग्रह और अग्रह है स्वर्ग बहुत बड़ा विस्तार है उसके नजर में तो ये पृत्वी एक मिठी का गोला है उसने एक प्रजेक्ट शुरू किया मेरे साथ जीने के लिए मेरे रूप अनुसार कोई तो चाहिए लेकिन वे सब सेवा करने वाले लोग है परमेश्वर नोकरों की सेवा तहल करने वालों पर प्रियना होते वे बच्चों को मांग किया एक पुत्र है ये पुल्लेगल वेंड़ू अनेक बच्चे महिमा में आना है इसलिए मानो जाती पर किया वह प्रजक्ती उसने ये प्रजक्त है इसलिए परमेश्व ने आधम को बनाया उसमें से शुरू होकर उसकी योजना यहां पर समाप्त होती है इसलिए इश्व मसी को मानो का रूप बनाया केवल इश्व मसी के लिए ये काम नहीं साब परमेश्व चला रहा है लेकिन हमारी लिए यहां पर आकर एक काम किया वो बहुत बहान है हम इस पृत्वी में रहते हुए इसे पढ़कर उसको कुछ छोटा या अल्प नहीं समझना है येदि हम इसे ध्यान करेंगे तो हमारे समझ के बाहर है इतना महान येश्व कैसे मर्यम के गर्व में उत्पनुआ कैसे इस धर्ती पर जिया कैसे कब्रस्तान में जाकर बैठा उसे वर्नन ही नहीं कर सकेंगे उतना ही वो हम पर प्रेम किया ये पवित्र परमेश्वर कैसे इस मिट्टी के पात्र में आकर बसा है हम जब स्वर्ग में जाएंगे तब उस महिमा में रूप को हम देखेंगे केवल अभी के समय हमको एक आर्से में चाओ के समान दिखाई देरी है इस योजना में पवित्रात्मा जी का साशन इश मसी का हजार वर्ष का राज्य उसकी समाप्त में सब कुछ पिता के हाथ में सौप देगा हे पिता आपने जो काम शुरू किया उसे में जेवंत रूप से पूरा किया एलो में आपके हाथ में सौप देता हूँ स्वर्ग में अधीक आणन्द होगी ऐसे बड़ी योजना परमेशर हमारे लिए रखा है इसे मनिश्य समझते नहीं है इस संसार के अधिपती उसे अंके आंकों को अंदा कर दिया है ए परमेशर के लोगों हम इसे समझ लेंगे इश्यू के लिए जीएंगे आने वाले राज्ये के लिए जीएंगे इस दुनिया की बातों के लिए नहीं जीना सब कुछ नश्ट हो जाएगी अनंत अनंत काल के युगान युग तक परमेशर हमारे लिए असाशन रखा है इस रात के समय में अपने संदेश को समाप्त करने से पहले एक बात आपके सामने मुख्य कर रखना चाहता हूं अनंत काल के राज्य में भाग लेना है तो आज के दि परिशुताविन राज्य में प्रवेश करना है परिशुताविन राज्य में प्रवेश करना है कि दिन पवित्रात्मा जी कार यह कर रहा है अध्य जो लेने को कहता है अभी शेक्पाने को कहता है इंस सब काग्या पालन करके भी तर आईए पवित्रात्मा को पालीजिये इफ इस यो एक तेरा स्वस्च रूप से कहता है जब तुम विश्वासी बने पढ़िये रच्चिपिन सुवी सेशमागे सत्य वसनते केट्टू विश्वासी बनन पड़्टा परिसुत्त आवियाले अवर कुल मुत्तरे बोड़ पड़्टी इरगल और वसनों कोड़ अवरुक सोंदमानवर्गल अवरुडियम अयमय के पुगल्चियाग मीटक पड़वार्गल यन्पधर की आवियानवर नमडे सुधन्दरती नाच्छारमा इरुकरा अलेलूया अलेलूया इंदील वास्केरिएंगला प्रैस उल्लाट हमारे ईश्मसी के आघमन में हम छुडाएंगे इसका चाप मन फिरा कर बप्तिसमा लेकर पवितरातमा जी को पालेना है जब पवितरातमा अमारे बीतर आएंगे अले परलो तुन्दे आंगी खारोम वही स्वर्ग का ग्रहन है वो स्वर्ग का मुहर है किसके लिए मुहर है आगमेन में उठा लिया जाने का मुहर है इफिश्यो चार तीस में कहा गया है तुम पर छुटकारे के दिन के लिए दी गई चाप जो परमेशर के पवित्र आत्मा को शोकित मत करो यह दोनों वच्चन को बड़े स्वस्च रूप से कहा गया है यह मुत्रई बराविटा यह पवित्रात्मा की चाप न पाएंगे हम चुडाएं नहीं जाएंगे इंदे की इंदे इरव कोटत ले आज के दिन इस रात की समयलन में कितने लोग अभी तक पवित्रात्मा का अभ मुझे भी अभिशे की अवश्य है कि वांजित केटाल कत्तर उंगलई नरप्वा यह आप हाफना से मागोंगे तो परमेश्रप को भर देगा अप्रेरी तो दो चार में पड़ते है उस बार जब पवित्रात्मा पहली बार उतर आया अवरगल यह लोग सब पवित्रात्मा से बरे गए निर्प पड़ल बर गए पलवेड़ परस्ताविना से वाडवार के लोग के बार मवित्रात्मा मंड राता है लेकिन हमारे अंदर भावना होती है लेकिन भरे जाना निरप पड़ भरे गए अर्थर तंदर उलिन वरंगलिन बढ़िये परमेश्र की दुआरा दिये गए वर्दान के अनुसार के अन्य भाशाओं में मोलने लगे परिशुताविन अभिशेग दोड़ पर अन्य बाश्य परमेश्र देता है नमडे नावई संधिकरा हमारे जुबान से मिलता है नमडे नाविले अवरोड़े पाशे तरहरा हमारी जुबान में अपनी अन्य बाशा देता है नाम देवनोड रगसी अंगले पेशु वदरकान अन्य भाश्य हम परमेश्र से गुप्त बाते कहने की बाशा नमडे वर्द्ध होने के लिए बाशा बंड कोरूंतियों चौता तुसरा चौता वच्छन में लिखा गया है अन्य बाश्य देवनोड अन्य बाशा की चाप के साथ अवित रात्मा जी के अभिशे को पाले ना है वह तुमारे अंदर आ गया है तुमारे अंदर आए सारी सच्छाइब वाल के लिए श्वय में में पड़ती काट वा आपके जीवन में इश्यू का महत्वत कराएगा तुम नीदिय कुरित वाप और धर्म के विशेई वाणे वाले न्याय के विशेई उन अर्थी नड़त्तुवा परमेशर आपको भावना कुरुत करेगा अवे पादगात्तु गोल्ड़ुवा तुम आपकी